नमस्कार प्रिय मित्रों, मेरा नाम है गंगाराम और आज की वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी तस्वीरों के बारे में बताऊंगा। यदि आपके घर की दीवारों पर वह तस्वीरें हैं तो आपके घर के वातावरण बहुत बढ़िया बना रहता है। धन धान्य की हमेशा वृद्धि होती है, व्यापार में घाटा नहीं होता, घर में पैसे की किल्लत का सामना नहीं करना पड़ता। दोस्तों, विज्ञान और शास्त्र इस विषय में एक मत है कि जिन चीज़ों को हम बार-बार देखते हैं, जिन बातों को हम बार-बार सुनते हैं, हमारा माइंड कहीं ना कहीं उनसे प्रभावित होता है। और व्यक्ति के दिमाग का जिस प्रकार का वातावरण होता है उसका प्रभाव व्यक्ति के व्यापार पर और परिवार पर, उसकी खुशियों पर पड़ता है। इस बात को तो आप भी समझते हो। पूरी जानकारी आप तक पहुंचाऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, यदि आप ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समस्याओं का समाधान चाहते हैं या आप बहुत अच्छी श्रेणी के गवर्नमेंट लैब सर्टिफाइड राशि रत्न खरीदना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर, मेरा व्हाट्सअप नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, विषय में आगे बढ़ते हैं। आपके घर की पूर्व और उत्तर की दीवार पर कहीं भी या आपके पूजा घर में श्री यंत्र का फ्रेम फोटो, तस्वीर, कैलेंडर ज़रूर होना चाहिए। अकेले श्री यंत्र के अंदर करोड़ों यंत्रों की शक्ति निहित होती है। अच्छा सा साफ सुथरा श्री यंत्र का चित्र घर में होने पर देवी लक्ष्मी कृपा आपके परिवार पर बनी रहती है और घर का माहौल बहुत बढ़िया बना रहता है। दोस्तों, कमल के पुष्प पर बैठी हुई देवी लक्ष्मी की तस्वीर भी घर में धन की वृद्धि करती है। भगवान धन्वंतरी की तस्वीर, फ्रेम फोटो या कैलेंडर आपके घर में आरोग्यता का माहौल पैदा करता है। कुबेर यंत्र या भगवान कुबेर की तस्वीर भी बेहद शुभ मानी जाती है। और इसी के साथ में आप कलश, पूर्ण कलश जिसके ऊपर नारियल रखा हुआ हो, ऐसी एक सुंदर सी तस्वीर भी अपने घर में लगा सकते हैं। स्वास्तिक का चिन्ह जो कि विस्तार का और ब्रह्म का प्रतीक माना जाता है, वह आपके घर में पूर्व या उत्तर की तरफ या आपके पूजा घर में ज़रूर होना चाहिए। उसके चारों कोने अनंत विस्तार का, ब्रह्म का प्रतीक है। जहाँ स्वस्तिक का चिन्ह जिस दिशा में बना होता है जिस घर में, उसके बहुत पॉजिटिव रिजल्ट बहुत जल्दी देखे जाते हैं। दोस्तों, इसके अलावा भी आप आपके दिमाग में अच्छा माहौल पैदा करने वाले कुछ चित्र अपने घर में लगा सकते हैं। यदि आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो वीडियो को शेयर ज़रूर किया करो, चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। जल्दी ही मिलेंगे किसी ऐसी ही वीडियो के साथ भविष्य में भी। तब तक के लिए नमस्कार।